हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। तो दोस्तों, जो भी साथी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर एक वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, कल मैंने दो वीडियो अपलोड किए थे, अगर उनका नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचा है तो आप चैनल पर विजिट करके उन दोनों वीडियो को देख लें। तो चलिए दोस्तों, आज की ये वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले हम उसकी बैलेंस शीट से शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले मैं रिजर्व्स की बात करूं तो मार्च 17 में कंपनी के पास 705 करोड़ रुपीस के रिजर्व्स थे, then 916 crore, then 103 crore crore, then 1464 crore, then 1817 crore. तो मीन्स आप देख पा रहे हैं कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं। अगर मैं कंपनी पर कर्ज की बात करूं तो लॉन्ग टर्म में कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्ज नहीं है। शॉर्ट टर्म कर्ज की मैं बात करूं तो अभी कंपनी के पास शॉर्ट टर्म में भी एक रुपये का कर्ज नहीं है। अगर मैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करूं तो कंपनी के पास अराउंड 4.43 करोड़ रुपीस का कैश है। तो अगर दोस्तों बैलेंस शीट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो कंपनी की एक अच्छी बैलेंस शीट हमें देखने को नज़र आ रही है। आगे दोस्तों हम बात कर लेते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो रिवेन्यू अगर आप देख पा रहे हैं तो रिवेन्यू जो है 2017 में 1370 करोड़ रुपए था, देन सोलह सौ इक्यावन करोड़, देन छब्बीस सौ निन्यानवे करोड़, 2020 में बयालीस सौ उनतीस करोड़ और 2021 में तरतालीस सौ उनसठ करोड़। मीन्स रिवेन्यू जो है लगातार अप ट्रेंड में है। अगर मैं नेट प्रॉफिट की बात करूं तो प्रॉफिट पहले 96 करोड़, देन 79 करोड़, 2019 में 173 करोड़, देन 611 करोड़ और अभी 755 करोड़। EPS earning per share की मैं बात करूं तो 2017 में 8.21, then 6 percent, then 12.73 crore, then 4.444.8 और देन 56.88। तो मीन्स ईपीएस भी कंपनी का लगातार ग्रोइंग मोड में है। आगे दोस्तों हम बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। सितंबर 2021 तक कंपनी के 45.69% शेयर्स प्रमोटर्स ने होल्ड किए हुए हैं। एफआईज की मैं बात करूं तो कंपनी के 10.85% शेयर्स एफआई के पास हैं। डीआईज की मैं बात करूं तो 10.61% शेयर्स कंपनी के डीआईज के पास हैं और पब्लिक की मैं बात करूं तो अराउंड 32.84% शेयर्स पब्लिक ने होल्ड किए हुए हैं।
तो दोस्तों, अभी हमने कंपनी की बैलेंस शीट के बारे में देखा, प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में देखा, शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में देखा। तो सभी अप ट्रेंड में नज़र आ रहे हैं, सभी जगह कंपनी अच्छा काम कर रही है। तो चलिए दोस्तों, आगे हम डिस्कस कर लेते हैं कंपनी की कल की परफॉर्मेंस के बाद बारे में बात करें तो कल 15 नवंबर को डिलीवरी परसेंटेज की अगर मैं बात करूँ तो 33 परसेंट की कंपनी में डिलीवरी उठाई गई है। और कंपनी पे अगर मैं शेयर प्लेजिंग की बात करूँ तो कंपनी का एक भी शेयर गिरवी नहीं है। और अगर मैं कंपनी के 52 वीक हाई की बात करूँ तो कंपनी ने 19 अक्टूबर को 3020 का अपना 22 वीक हाई लगाया था और 52 वीक लो कंपनी का 781.85 जो 18 नवंबर 2020 को कंपनी ने लगाया था। अभी दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ दीपक नाइट्रेट शेयर के बारे में। Chemical Sector का one of the most popular और fundamentally strong Deepak nitrate share है। इसने अपने निवेशकों का पैसा कई गुना किया है और अभी जो इसका करंट प्राइस चल रहा है वो 2354 चल रहा है। तो मीन्स आप देख पा रहे हैं कि ये अपने हाई से 23 टू 25 परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है। आगे दोस्तों अगर मैं कंपनी के चार्ट पैटर्न की बात करूं तो पिछले पाँच साल में कंपनी ने 2412 परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि क्या ज़बरदस्त कि ये कंपनी है जिसने पाँच साल में अपने इन्वेस्टर्स को इतने ज़बरदस्त रिटर्न्स दिए हैं। अगर मैं मैक्सिमम बात करूं तो ये देखो कि ये जो कंपनी का चार्ट पैटर्न है लगातार अपवर्ड मूवमेंट इसमें दिख रही है। कमाल का कंपनी का चार्ट पैटर्न है। बट दोस्तों जिन भी साथियों ने इस कंपनी को हायर लेवल पे ये देख पा रहे हैं आप अराउंड थ्री थाउजेंड के लेवल पर बाय किया है तो वो दोस्त वो साथी आज पैनिक में हैं। बट दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप इस कंपनी को लेकर पैनिक मत होएं, क्योंकि ये Stock market की जर्नी है। हर एक स्टॉक में अपवर्ड और डाउन मूवमेंट चलता रहता है, ये एक मार्केट का पार्ट है। इसमें दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से 3000 के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग हुई और स्टॉक अराउंड 25 परसेंट नीचे आ गया। बट दोस्तों आपको इसमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आप हर एक मोमेंट पे जब भी स्टॉक डाउन नीचे आएगा तो आप उसमें अपनी एसआईपी करें और नीचे आते हुए कंपनी में माल उठाते रहें, तो आप इन फ्यूचर बहुत अच्छा पैसा इसमें कमा सकते हैं।
कंपनी की अगर मैं मार्केट कैप की बात करूँ तो बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का कंपनी का मार्केट कैप है। तो मीन्स कंपनी एक लार्ज कैप कंपनी है। तो दोस्तों, मैं आपको ये डायरेक्टली रिकमेंड नहीं करूँगा, पहले आप इसके बारे में अपनी स्टडी करें, अपने financial advisor से बातचीत करें। बट दोस्तों, अगर मैं आंकड़ों और कंपनी के बिजनेस के बारे में देखूं तो कंपनी का बिजनेस अच्छा चल रहा है, लगातार कंपनी को नए कॉन्ट्रैक्ट्स मिल रहे हैं और लगातार कंपनी का रिवेन्यू और प्रॉफिट बढ़ रहा है। और पिछली अगर मैं प्रीवियस हिस्ट्री की भी बात करूं तो कंपनी लगातार अच्छा परफॉर्म कर रही है। चलिए दोस्तों, आगे मैं आपको एक आर्टिकल दिखाता हूं। तो देखिए दोस्तों, your one lakh would have become one crore in this chemical sector in दस ईयर्स। तो दोस्तों, पिछले दस साल में दीपक नाइट्रेट ने एक लाख रुपए जिस भी इन्वेस्टर ने इसमें इन्वेस्ट किए थे उसका आज अमाउंट एक करोड़ रुपए है। ये आर्टिकल आप देख सकते हैं दैट की multi bagger stock the chemical manufacturing company share price has skyrocketed for from 18.50 पर stock market on 8 July 2011। Means 2011 में इसका प्राइस अठारह रुपये था और ये 1945 इसने हिट किया ऑन नाइन्थ जुलाई 2021। मीन्स जो स्टॉक है वो 105 गुना 10 साल में बढ़ा है। तो आप देख पा रहे हैं कि जिस भी साथी ने इसमें एक लाख रुपए 2010 में इन्वेस्ट किए थे तो आज उसके पास एक करोड़ रुपए का अमाउंट है। तो दोस्तों, दीपक नाइट्रेट एक बहुत ही ज़बरदस्त और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। केमिल Chemical Sector का King है। Chemical Sector में इसको एक बहुत अच्छा स्टॉक माना जाता है। तो दोस्तों, आप बिंदास होके बिना किसी पैनिक के जितना ये स्टॉक नीचे आएगा उसमें एसआईपी करते रहें, हल्की हल्की अपनी हिस्सेदारी बढ़ाते रहें। तो दोस्तों, आप इसमें आने वाले समय में इसका जो टारगेट है वो तीन हज़ार तक देख सकते हैं। ये आराम से तीन हज़ार को भी क्रॉस करेगा। बस दोस्तों, इसमें एक ही कंडीशन है कि दोस्तों आपको इसमें टाइम देना पड़ेगा, थोड़ा पेशेंस के साथ इसको होल्ड करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों जैसे हमारी लाइफ में हार्ट बीट अप और डाउन चलती है, वैसे ही Stock market में भी हर एक की स्टॉक की जर्नी अपवर्ड और डाउनवर्ड मूवमेंट में चलती रहती है। ये एक स्टॉक का स्टॉक का पार्ट है, तो इससे आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। आपको बिंदास होकर इसको होल्ड करें और लॉस में इस स्टॉक को लॉस में बेचने की बिल्कुल भी गलती ना करें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी इसके बारे में आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।